भारतीय काव्य शास्त्र के अंतर्गत आज हम kavya prayojan का अध्ययन करेंगे। kavya prayojan से तात्पर्य है काव्य के लिखने का प्रयोजन क्या है, उद्देश्य क्या है। तो भारतीय काव्य शास्त्र में काव्य लिखने का जो उद्देश्य होता है उसे कहा जाता है काव्य का प्रयोजन। प्रयोजन मतलब होता है उद्देश्य। तो इस टॉपिक का अध्ययन हम इन बिंदुओं के आधार पर कर सकते हैं। सबसे पहले प्रस्तावना, फिर kavya prayojan के संबंध में संस्कृत आचार्यों के मत। संस्कृत के जो प्राचीन आचार्य हुए हैं उनके क्या मत हैं kavya prayojan के संबंध में। kavya prayojan के संबंध में पाश्चात्य चिंतकों के मत, kavya prayojan के संबंध में हिंदी साहित्यकारों के मत, kavya prayojan के संबंध में मनोवैज्ञानिकों के मत और अंत में निष्कर्ष। मतलब विभिन्न विद्वानों के द्वारा यह बताया गया है कि काव्य के लिखने का उद्देश्य क्या होता है, प्रयोजन क्या होता है। तो हम के, इनके विचारों का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले देखते हैं प्रस्तावना। संसार की प्रत्येक रचना उद्देश्यपूर्ण है, यहाँ कुछ भी प्रयोजन रहित नहीं होता। काव्य रचना का जीवन और जगत से घनिष्ठ संबंध है, अतः उसके भी कुछ प्रयोजन है। काव्य रचना में कवि के उद्देश्य ही प्रयोजन के रूप में अभिव्यक्त होते हैं। भारतीय और पाश्चात्य विद्वानों द्वारा काव्य प्रयोजनों पर गंभीरता से विचार किया गया है। आदि आचार्य भरत से लेकर पंडित राज जगन्नाथ तथा उनके बाद भी काव्य प्रयोजनों पर विचार विमर्श होता रहा है। मतलब दुनिया में जो भी काम होते हैं, कोई भी व्यक्ति कुछ काम करता है तो उसका कुछ ना कुछ उद्देश्य होता है, प्रयोजन होता है। उसी प्रकार जब काव्य की रचना की जाती है तो उसमें भी कुछ प्रयोजन निहित होता है, क्योंकि जो काव्य है उसका संबंध हमारे जीवन से होता है और इस संसार से होता है। मतलब जीवन और जगत से काव्य का घनिष्ठ संबंध होता है। इसीलिए संस्कृत के प्राचीन आचार्यों ने, पाश्चात्य चिंतकों ने, हिंदी के साहित्यकारों ने और मनोवैज्ञानिकों ने इसके प्रयोजन अथवा उद्देश्य पर गंभीर विचार विमर्श किया है। आचार्यों ने कवि और पाठक की दृष्टि से काव्य प्रयोजनों पर विचार किया है। तो जो आचार्य बहुत सारे हुए हैं भारत में संस्कृत के या फिर हिंदी के, उन्होंने पाठक की दृष्टि से काव्य का क्या उद्देश्य है और कवि की दृष्टि से काव्य का क्या उद्देश्य है, इस पर विचार विमर्श किया है। इस प्रकार काव्य प्रयोजन की परिधि बहुत व्यापक है। काव्य का जो उद्देश्य है, काव्य का जो प्रयोजन है, इसकी जो परिधि है, इसका क्षेत्र विस्तार है, बहुत ही व्यापक है। इसके अंतर्गत मानव जीवन की बाह्य आवश्यकताएं और अंतरंग भावनाएं समाहित है। मतलब काव्य के अंतर्गत लोगों की भावनाएं, उनके इमोशंस, उनके फीलिंग्स तो शामिल हैं ही, और लोगों की बाह्य आवश्यकताएं भी शामिल हैं। बाह्य आवश्यकताएं मतलब कविता से हमें सुकून मिलता है, आराम मिलता है, चैन मिलता है, आनंद की उपलब्धि होती है, है ना। तो काव्य का संबंध न केवल हमारे आंतरिक जीवन से है बल्कि बाह्य जीवन और जगत से भी है।
तो काव्य प्रयोजनों के संबंध में सबसे पहले देखते हैं संस्कृत आचार्यों के मत क्या है। सबसे पहले देखते हैं भरत मुनि, पंचम वेद के रूप में मान्य अपने ग्रंथ नाट्य शास्त्र में। तो परीक्षा में यह पूछा जाता है पंचम वेद किसे कहा जाता है? भरत मुनि के नाट्य शास्त्र को कहा जाता है। तो नाट्य शास्त्र में भरत मुनि ने नाट्य के संदर्भ में जिन प्रयोजनों की चर्चा की है वे काव्य के लिए भी लागू होते हैं, क्योंकि उस समय तक काव्य और नाटक में भेद नहीं किया जाता था, दोनों को ही काव्य माना जाता था। तभी तो काव्येषु नाटकम रम्यम कहा जाता था। मतलब आचार्य भरत मुनि के समय में काव्य और नाटक को एक ही समझा जाता था, इसलिए आचार्य भरत मुनि ने नाट्य रचना के जो उद्देश्य बताए हैं, जो प्रयोजन बताए हैं, वास्तव में वे ही काव्य रचना के उद्देश्य हैं, काव्य रचना के भी प्रयोजन वही हैं। तो आचार्य भरत मुनि ने, भरत के द्वारा निर्दिष्ट काव्य प्रयोजन इस प्रकार है। आचार्य भरत मुनि के हिसाब से काव्य के उद्देश्य क्या है, प्रयोजन क्या है। मतलब यहाँ नाटक उन्होंने लिखा है, लेकिन उस समय काव्य और नाटक को एक ही माना जाता था। तो नाटक से क्या क्या मिलता था? नाटक धर्म, यश, आयु, बुद्धि बढ़ाने वाला, हित साधक तथा लोक उपदेशक होता था। तो आचार्य भरत के अनुसार नाटक से धर्म की प्राप्ति होती थी, धर्म की रक्षा होती थी, यश प्राप्ति होती थी, कीर्ति या यश, आयु बढ़ती थी, बुद्धि बढ़ती थी और लोगों का हित, लोगों का हित करती थी, है ना, कविता लोगों का हित करती थी और ये लोगों को उपदेश भी देती थी, सदाचार की शिक्षा देती थी कविता या काव्य। और आचार्य भामह के अनुसार भामह प्रथम आचार्य हैं जिन्होंने प्रत्यक्ष रूप में काव्य प्रयोजनों पर विचार किया है। यद्यपि उनके काव्य प्रयोजन संबंधी चिंतन में आचार्य भरत का सीधा प्रभाव दृष्टिगत होता है, तथापि उसमें कुछ नवीन तथ्यों का भी समावेश है। तो इन्होंने जो बताया, भरत मुनि ने नाटक के संबंध में बोला था, हालांकि उसमें काव्य और नाटक को एक ही माना जाता था, लेकिन आचार्य भामह प्रथम आचार्य हुए हैं जिन्होंने प्रत्यक्ष रूप से बताया है कि काव्य का क्या प्रयोजन होता है, काव्य का क्या उद्देश्य होना चाहिए। लेकिन इनके ऊपर भी भरत मुनि का प्रभाव दृष्टिगत होता है। साथ ही उन्होंने कुछ नई बातें बताई है, कुछ नई उद्भावनाएं भी की है। यह संस्कृत का श्लोक इनके काव्यालंकार जो कृति है आचार्य भामह वहां से लिया गया है, तो इसको आप लिखें तो भी ठीक है, ना लिखें तो भी ठीक है, लेकिन मैं समझाने के लिए लिख दिया हूं आपको। धर्मार्थ काम मोक्षेषु वैचक्षण्यम कलासु च प्रीतिम करोति कीर्तिम च साधु काव्य निबंधनम। काव्यालंकार की कविता है, यहां से लिया गया श्लोक है। अर्थात धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। भारत में चार पुरुषार्थ माने जाते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। कला निपुणता, कला निपुणता मतलब किसी कला में निपुण हो जाना। कीर्ति और प्रीति, कीर्ति मतलब यश और प्रीति मतलब आनंद की प्राप्ति को भामह ने काव्य प्रयोजन के रूप में निर्दिष्ट किया। तो आचार्य भामह के अनुसार काव्य से क्या क्या मिलता है? धर्म की प्राप्ति होती है, धर्म की रक्षा होती है, अर्थ मतलब पैसे की प्राप्ति होती है, काम मतलब काम वासना जो मन में लोगों के विद्यमान होता है उसका शमन होता है, मोक्ष की प्राप्ति होती है। कला निपुणता, लोग कला में निपुण हो जाते हैं, उन्हें कीर्ति प्राप्त होती है कवियों को और आनंद की प्राप्ति होती है। इस प्रकार भामह ने काव्य प्रयोजन के रूप में निर्दिष्ट किया है। kavya prayojan संबंधी चिंतन में भामह ने प्रीति अर्थात आनंद की प्राप्ति को मुख्य प्रयोजन माना है। तो इनका कहना क्या है, काव्य से आनंद की प्राप्ति होती है, यही काव्य का मुख्य प्रयोजन है, जिससे परवर्ती आचार्यों को विशेष प्रेरणा मिली। तो काव्य से जो आनंद की प्राप्ति होती है, इन्होंने कहा है, इसके कारण इसके जो बाद में आने वाले आचार्य हैं वो इससे बहुत ज्यादा प्रभावित हुए हैं और प्रेरित हुए हैं। आचार्य वामन का क्या कहना है, आचार्य वामन है दृष्ट और अदृष्ट। दृष्ट मतलब जो प्रत्यक्ष रूप से प्राप्त होता है और अदृष्ट मतलब अप्रत्यक्ष रूप से जो हमको फायदा मिलता है, जो उद्देश्य होता है। आचार्य वामन ने दृष्ट और अदृष्ट के रूप में काव्य के दो प्रयोजन स्वीकार किए। मतलब काव्य के दो उद्देश्य होते हैं, एक प्रत्यक्ष और एक अप्रत्यक्ष। इनमें दृष्ट का संबंध आनंद से होता है, मतलब प्रत्यक्ष प्रयोजन क्या है, आनंद की प्राप्ति है, तथा अदृष्ट या अप्रत्यक्ष क्या प्रयोजन है का, काव्य का, कीर्ति से, यश और कीर्ति की प्राप्ति होती है। वे काव्य सृजन को यश अर्थात प्रसिद्धि का सहज साधन मानते हैं। उनका मानना है कि काव्य के सृजन करने से कवि को बहुत ही आसानी से प्रसिद्धि की प्राप्ति हो जाती है। वामन के kavya prayojan में सर्जक मतलब कवि और भावक सहृदय दोनों को महत्व दिया गया है। तो आचार्य वामन ने अपने काव्य के प्रयोजन में, काव्य के उद्देश्य में कवि को तथा श्रोता दोनों को, भावक मतलब सहृदय या श्रोता या पाठक, तो इन्होंने कवि को अर्थात सर्जक को भी बराबर महत्व दिया है और भावक मतलब सहृदय अथवा श्रोता या पाठक, इसको भी उन्होंने महत्व दिया है। तो आचार्य वामन के अनुसार क्या है, अदृश्य प्रयोजनम कीर्ति हेतुत्वात् काव्यालंकार मूल वृत्ति, अर्थात सत्काव्य, ये शायद काव्यालंकार सूत्र वृत्ति है आचार्य वामन की कृति, तो इसको आप एक बार चेक कर लीजिएगा। फिलहाल तो मैं इसको आपको इसको चेक कर लीजिएगा, ठीक है। काव्यालंकार सूत्रवृत्ति आचार्य वामन का, तो एक बार इसको आप जरा वहां से चेक कर लीजिएगा, या तो मैं इसको सुधार भी दूंगा। अर्थात सत्काव्य कवि और सहृदय श्रोता पाठक दोनों को आनंद प्रदान करता है। तो जो अच्छा काव्य होता है वह कवि को भी और सहृदय मतलब श्रोता और पाठक दोनों को आनंद प्रदान करता है। यह दृश्य प्रयोजन है मतलब प्रत्यक्ष प्रयोजन है, तथा कवि को जीवन काल एवं जीवनोत्तर काल में भी कीर्ति प्रदान करता है, अदृश्य प्रयोजन। तो पहला क्या है, श्रोता और पाठक और कवि जो सत्काव्य क्या होता है, कवि और श्रोता और पाठक सभी को आनंद प्रदान करता है, यह प्रत्यक्ष प्रयोजन है। अप्रत्यक्ष प्रयोजन क्या है? कवि को जीवित रहते और उसकी जीवन के बाद भी, उसकी मृत्यु के बाद भी उसको कीर्ति प्रदान करता है, यश प्रदान करता है। तो यह अदृश्य प्रयोजन है, अदृश्य उद्देश्य है। अब आचार्य कुंतक का क्या मानना है? कुंतक का कहना है काव्य प्रयोजन के विवेचन में आचार्य कुंतक में नवीनता और मौलिकता मिलती है। इनके विचार कुछ नए हैं, कुछ नवीन है, मौलिक है। उन्होंने लोकोत्तर चमत-, लोकोत्तर चमत्कार के आनंद को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष से बढ़कर माना है। उनकी दृष्टि में यह चारों पुरुषार्थों से बढ़कर है। लोकोत्तर चमत्कार मतलब किसी काव्य को पढ़कर या सुनकर आपके मन में एक जैसे ब्रह्मानंद सा होता है जिसको बोलते हैं आनंद की भावना उत्पन्न होती है, आप चमत्कृत हो जाते हैं, आप आश्चर्यचकित हो जाते हैं, आप आनंद से भर जाते हैं। तो यह क्या है? तो यह जो आश्चर्यचकित हो जाना, आनंद से भर जाना, आनंद से परिपूर्ण हो जाना, इसको आचार्य कुंतक ने धर्म की प्राप्ति, अर्थ की प्राप्ति, काम वासना का शमन और मोक्ष से भी बढ़कर माना है। मतलब जो चार पुरुषार्थ होते हैं भारतीय संस्कृति में, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, इनकी प्राप्ति से बढ़कर वो मानते हैं लोकोत्तर चमत्कार, चमत्कृत कर देना, जो कि इस दुनिया में मुमकिन नहीं है। उनकी दृष्टि में यह चारों पुरुषार्थों से बढ़कर है। चतुर्वर्ग फल स्वादमपि अतिक्रम्य तद्विदाम काव्यामृत रसेन अंतश्चमत्कारो वितन्यते वक्रोक्ति जीवित, इसमें इन्होंने लिखा हुआ है, जो इनकी कृति है। आचार्य भोजराज का क्या कहना है? आचार्य भोजराज ने अपने ग्रंथ सरस्वती कंठा कंठाभरण में कीर्ति और प्रीति अर्थात आनंद को काव्य प्रयोजन निरूपित किया है। इनके काव्य प्रयोजन वामन निर्दिष्ट काव्य प्रयोजनों से साम्य रखते हैं। आचार्य भोजराज अपने अपने ग्रंथ सरस्वती कंठाभरण में क्या बताया? काव्य का प्रयोजन है कीर्ति, मतलब यश की प्राप्ति और आनंद की प्राप्ति। तो इनका जो काव्य प्रयोजन है यह वामन के द्वारा जो बताए गए काव्य प्रयोजन है उनसे समानता रखते हैं। आचार्य मम्मट का क्या कहना है? यह सबसे महत्वपूर्ण है, बहुत सारी परीक्षाओं में पूछा जाता है कि कौन कौन से इनके द्वारा बताए गए काव्य प्रयोजन है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है किसी भी परीक्षा की दृष्टि से, चाहे ugc net jrf जो भी परीक्षा हो। आचार्य मम्मट ने अपने सुप्रसिद्ध ग्रंथ काव्य प्रकाश में काव्य प्रयोजनों का स्पष्ट विवेचन किया है। उनके काव्य प्रयोजन में पूरी आचार, पूर्व आचार्यों द्वारा निर्दिष्ट प्रयोजनों का समाहार भी लक्षित होता है। उन्होंने छह प्रयोजनों का निर्देश किया है। इसमें यह भी पूछा जाता है कि आचार्य मम्मट ने कितने काव्य के प्रयोजन बताए हैं या इसमें क्या शामिल है क्या शामिल नहीं है। तो उन्होंने जो भी इनके पहले जो आचार्य हुए हैं उन्होंने जो काव्य के प्रयोजन बताए हैं उन सभी को उन्होंने शामिल करते हुए काव्य के कुल छह प्रयोजन बताए हैं। पहला यशे, यशे मतलब यश की प्राप्ति काव्य रचना का प्रमुख प्रयोजन है, यश या कीर्ति की प्राप्ति। कवि में अपनी रचना द्वारा यश प्राप्ति की प्रबल कामना होती है, क्योंकि यश ही उसे अमृत अमृत प्रदान करता है। मृत्यु के पश्चात भी वह यश रूपी शरीर के माध्यम से इस जगत में विद्यमान रहता है। वस्तुतः यश शरीर जरा मरण से रहित है।
मतलब यश रूपी जो शरीर होता है, जो कीर्ति रूपी जो शरीर होता है, वह न तो वृद्ध होता है न तो मरता है। इसका कहने का तात्पर्य है, प्रत्येक मतलब जो यश की प्राप्ति है, कीर्ति की प्राप्ति है, काव्य रचना का प्रमुख प्रयोजन है। क्योंकि जो कवि काव्य रचना में संलग्न होता है तो जो अच्छा कवि होता है वह जीवित रहते भी उसे यश प्राप्ति होती है और उसके मृत्यु के उपरांत भी उसके यश की प्राप्ति होती है। मतलब यश जो है यह अमर होता है, अक्षुण्ण होता है। तो यह प्रमुख उद्देश्य है। आदि कवि वाल्मीकि, हमारे प्राचीन कवि वाल्मीकि, कालिदास, कबीर, जायसी, सूर, तुलसी, मीरा, रहीम, रसखान, प्रसाद, निराला पंत आदि अपनी काव्य कृतियों के कारण ही अमर है। यद्यपि ये कवि आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी ये अमर हैं अपनी रचनाओं के कारण। यह प्रयोजन वैश्विक है, केवल भारत ही नहीं बल्कि विदेशों में भी यह काव्य का प्रमुख प्रयोजन है। यश की प्राप्ति विश्व के अनेक कवियों का प्रमुख उद्देश्य प्रतीत होता है। इससे इस प्रयोजन की व्यापकता और महत्व स्वतः सिद्ध है। कदाचित मम्मट ने इसीलिए काव्य प्रयोजनों में यश को प्रथम स्थान दिया है। न केवल भारत में बल्कि विश्व में जितने भी कवि हुए हैं उनकी काव्य रचना का प्रमुख उद्देश्य क्या है? यश की प्राप्ति, कीर्ति की प्राप्ति, प्रशंसा की प्राप्ति। इसीलिए मम्मट ने इसे काव्य के प्रयोजनों में प्रथम स्थान दिया है। दूसरा अर्थकृत्य। अर्थकृत्य मतलब अर्थ की प्राप्ति, वित्त की प्राप्ति, पैसा की प्राप्ति। अर्थ प्राप्ति भी काव्य का उपयोगी एवं व्यावहारिक प्रयोजन है। अनेक कवियों ने अर्थ प्राप्ति और आजीविका के लिए काव्य रचनाएं की है। संस्कृत में वाणभट्ट जैसे कवियों ने महाराज हर्ष से अपनी रचनाओं पर अत्यधिक धनराशि एवं सम्मान प्राप्त किया। राजाश्रय प्राप्त करना भी अर्थकृत्य ही है। हिंदी का चारण काव्य और अधिकांश रीतिकालीन काव्य इस प्रयोजन से जुड़ा है। पुरस्कार और पारिश्रमिक के रूप में आज भी यह प्रयोजन अस्तित्व में है। तो अर्थ की प्राप्ति, धन की प्राप्ति न केवल प्राचीन काल से बल्कि आज के समय में भी काव्य रचना का प्रमुख प्रयोजन है। आज भी कुछ कवि हैं जो अपनी काव्य रचना करके, काव्य पाठ करके लाखों रुपए कमा रहे हैं। वैसे ही प्राचीन समय भी जो कवि होते थे वे राजाओं के आश्रय में रहते थे। जैसे कि वाणभट्ट महाराज हर्ष के राज्य में रहते थे, उनके दरबार में रहते थे और प्रचुर धनराशि उनसे प्राप्त करते थे। तो जो चारण कवि हैं वो भी किसी न किसी राजा के आश्रय में रहते थे, तो उनको भी पर्याप्त अर्थ लाभ होता था, पैसा मिलता था, तो अर्थ की प्राप्ति भी हो गई। इस पर व्यवहार विधि, व्यवहार ज्ञान भी काव्य का महत्वपूर्ण प्रयोजन है। काव्य से रचनाकार और पाठक, मतलब काव्य से किसको किसको मिलता है? तब व्यवहार विधि मतलब व्यवहार का ज्ञान, व्यवहार का ज्ञान भी काव्य का महत्वपूर्ण प्रयोजन है। तो काव्य से रचनाकार काव्य से रचनाकार और पाठक श्रोता को लोक व्यवहार की शिक्षा मिलती है। तो लोक व्यवहार क्या है कि हमको समाज में कैसे रहना है, कैसे किससे बात करना है, कैसे अपने अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त करना है, है ना। लोकाचार, लोक का व्यवहार, लोगों के साथ कैसा व्यवहार करना है, समाज में कैसा व्यवहार करना है, इसका ज्ञान रचनाकार को भी होता है, पाठक और श्रोता को भी लोक व्यवहार की शिक्षा मिलती है। तो काव्य के अध्ययन अनुशीलन से, पढ़ने से, समझने से उस युग के लोगों के मनोभाव, भावों, विचारों, आचरण और व्यवहार को भी जाना जा सकता है। काव्य से प्राप्त ज्ञान द्वारा व्यवहार या आचरण में पर्याप्त बदलाव भी देखा जाता है। मतलब किसी समय के कविता को या काव्य को जब हम पढ़ते हैं, जैसे रीतिकालीन काव्य को पढ़ते हैं, तब हमको पता चलता है किस तरह की कविता लिखी जा रही थी। आदिकालीन जो काव्य को पढ़ते हैं तो पता चलता है कि उस समय की कविता किस प्रकार की थी, है ना। वीर रस की कविता थी, चारणों के द्वारा लिखी गई कविता थी। तो इससे क्या उस समय के जो लोग हैं उस उन लोगों के बारे में पता चलता है, उस समाज के बारे में पता चलता है। इसी प्रकार कई बार कविता पढ़कर हमारे मन में, विचार में बहुत सारी भावनाएं आती हैं और कई बार हमारे में आचरण में पर्याप्त बदलाव भी देखा जाता है। तो इसीलिए जब क्या है, जब आदिकालीन समय में जब राजा महाराजा युद्ध में लड़ने जाते थे तो अपने साथ कुछ कवियों को लेकर जाते थे, वीर रस वीर रस के कवियों को, ताकि वे ऐसे उच्च स्वर में नगाड़ों के साथ कविता का पाठ करें ताकि लोगों में उत्साह का संचार हो, वीर रस का संचार हो, तो आचरण में बदलाव भी देखा जाता है। इसके बाद शिवेतर छते, शिवेतर मतलब शिव मतलब होता है कल्याणकारी या कल्याण, शिव मतलब क्या होता है? कल्याणकारी, शिवेतर मतलब अकल्याणकारी, अनिष्टकारी। तो अकल्याणकारी से भी रक्षा होता है, कल्याण का नाश करता है, करती है कविता। शिवेतर की क्षति अर्थात अशिव, शिवेतर की क्षति मतलब अर्थात अशिव अमंगल का नाश तथा अनिष्ट निवारण काव्य का प्रयोजन है। शिवेतर मतलब होता है अनिष्ट का निवारण करना और अमंगल का नाश करना, यह कविता का मुख्य उद्देश्य होता है, यह भी एक उद्देश्य है। अनेक कवि इस प्रयोजन से काव्य रचना करते हैं। तो अनेक कवि इस उद्देश्य से भी काव्य रचना करते हैं ताकि अमंगल का नाश हो। जैसे आज भी घरों में रामचरितमानस का पाठ किया जाता है ताकि अमंगल का नाश हो, लोगों का कल्याण हो। अनेक कवि इस प्रयोजन से काव्य रचना करते हैं। काव्य में लोक मंगल की व्यवस्था शिवेतर क्षति है। तो काव्य में लोक मंगल की अवधारणा मतलब किसी काव्य को पढ़कर या सुनकर लोगों के मन में लोक कल्याण की भावना जागृत हो, लोगों का कल्याण हो, लोग सद्मार्ग की ओर बढ़ने के लिए प्रेरित हो, इसे शिवेतर क्षति ही कहते हैं। इसका स्वरूप भी वैश्विक है। संसार के अनेक देशों में मानव हित के लिए की गई क्रांतियों में कवि और उनकी रचनाओं की प्रेरणा रही है। इसी प्रकार श्रेष्ठ काव्य की रचना का मुख्य प्रयोजन ही अनिष्ट निवारण है। तो विदेशों में भी जो क्रांतियां हुई हैं या भारत में भी जो क्रांति हुई है तो उसमें इन कविताओं का बहुत बड़ा योगदान रहा है। मतलब जो कवि हैं वो पूरे समाज में बदलाव लाने की क्षमता रखते हैं, क्योंकि उनकी कविताओं से लोग प्रेरित होते हैं और श्रेष्ठ कार्यों की ओर या क्रांति की ओर अग्रसर होते हैं।
इसके माध्यम से अनेक लोगों ने अपनी तथा समाज के लोगों की पीड़ा तथा अमंगल का निवारण करते हैं। तो इसके माध्यम से लोग क्या करते हैं, कविता पाठ करके या कविता लिख करके लोगों के अमंगल का निवारण करते हैं, जैसा कि मैंने रामचरितमानस का उदाहरण आपको दिया है। अब एक उदाहरण भी देख सकते हैं। उदाहरण स्वरूप हम देख सकते हैं कि हनुमान बाहु की रचना तुलसीदास ने अपनी बाहु पीड़ा से मुक्ति पाने के लिए की थी और आज भी बहुत से लोग पीड़ा तथा अन्य कष्टों के निवारण के लिए उसका नियमित पाठ पारायण करते हैं। तो उनके बाह में कुछ पीड़ा होती थी तो उसका निवारण करने के लिए तुलसीदास जी ने इसको लिखा है और यह परीक्षा में प्राय पूछा भी जाता है कि बाहु पीड़ा से मुक्ति पाने के लिए हनुमान जी ने किस, इसकी तुलसीदास जी ने कौन सी रचना की थी, तो हनुमान बाहु की रचना की थी। और आज भी बहुत से लोग जिनके शरीर में कोई कष्ट होती है, कोई पीड़ा होती है, तो वह इस, तो उस, उसका नाश करने के लिए, उसका उन्मूलन करने के लिए, उस पीड़ा से मुक्ति पाने के लिए उसका नियमित पाठ और पारायण करते हैं। और यह इसके बाद है पांचवा, सद्य परमी मृत्य, मतलब तत्काल आनंद की प्राप्ति, उत्कृष्ट आनंद की प्राप्ति पढ़ते ही सुनते ही। उत्कृष्ट आनंद की शीघ्र प्राप्ति काव्य का उदात्त प्रयोजन है। उदात्त मतलब सबसे बड़ा, सर्वश्रेष्ठ, मतलब किसी कविता को पढ़कर या सुनकर तत्काल आनंद प्राप्त करना भी काव्य का सर्वश्रेष्ठ प्रयोजन है। आचार्यों ने इस प्रयोजन को काव्य का मूल प्रयोजन स्वीकार किया है, क्योंकि काव्य से जो आनंद प्राप्त होता है वह भाव योग और ब्रह्मानंद सहोदर है। यह भी माना गया है कि काव्य की रचना उसके अनुशीलन से जो आनंद प्राप्त होता है वह अनिर्वचनीय है। मतलब किसी कविता को पढ़कर या सुनकर जो आनंद प्राप्त होता है उसका वर्णन नहीं किया जा सकता, वह ब्रह्मानंद या परमानंद के बराबर है, उसके उसे शब्दों से वर्णन नहीं किया जा सकता। इसको भावयोग इसलिए क्या कहा जाता है क्योंकि इसको सिर्फ महसूस किया जा सकता है, कोई बता नहीं सकता। जैसे कोई व्यक्ति कुछ खाता है तो कैसा स्वाद है उसको महसूस हो रहा है, सिर्फ वो महसूस कर सकता है, उसको बता नहीं सकता, इस टाइप का है, अनिर्वचनीय होता है। तो यह हो गया तत्काल आनंद की प्राप्ति। इसके बाद कांता समितयो, कांता समितयो मतलब क्या होता है? कांता समित उपदेश केवल काव्य से ही मिलता है। कांता समित उपदेश मतलब कविता या काव्य में वह क्षमता होती है जो बहुत ही मधुर और सरल ढंग से लोगों को उपदेश दे सकती है, बहुत प्यार से समझा सकती है। इसमें रस और माधुर्य की प्रधानता होती है तथा शब्द और अर्थ गौण हो जाते हैं। मतलब सुनने वाला बिल्कुल खो जाता है उसके रस में, उसकी मधुरता में, उसके माधुर्य में, तो शब्द और अर्थ गौण हो जाते हैं, सिर्फ वह भावनाओं में बहता चला जाता है। काव्य के उपदेश की काव्य के उपदेश की मधुरता, प्रियता और ग्राह्यता का प्रमुख कारण यह है कि यह कर्कश नहीं होता, अपितु इसका प्रकारांतर से हृदय और मन मस्तिष्क पर प्रभाव पड़ता है। मूलतः यह व्यक्ति के चिंतन को प्रभावित करता है। जैसे जब हम भजन सुनते हैं सुबह के टाइम में, आप स्वर्गीय जगजीत सिंह जी का कोई भजन सुन लीजिए तो आप क्या है उसमें बहते चले जाते हैं, तो वैसे ही है, तो उससे उपदेश की प्राप्ति हो जाती है और बहुत ही मधुरता के साथ। जैसे कबीर के दोहे आप सुन लीजिए, स्वर्गीय जगजीत सिंह जी के जो भजन है कबीर के दोहे, तो क्या है आपको उपदेश के भी प्राप्ति हो जाती है।
और इसका हृदय और मन पर भी बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ता है, या व्यक्ति के चिंतन को, सोच को, विचार को प्रभावित करता है। तो यह उपदेश रस प्रधान होता है। कारण यह है कि काव्य की विषय वस्तु या वर्ण्य वस्तु व्यवस्थित होती है और उसे पढ़कर या सुनकर पाठक प्रभावित होता है तथा उसे कर्तव्य भी, बोध भी होता है। तो क्या है, जैसे जब आप कबीर का भजन सुनते हैं तो कबीर जो बहुत ही विद्रोही कवि थे, उनके आप दोहे को सुनेंगे या फिर उनके जो भजन को सुनेंगे, तब क्या होता है, उसको सुनकर या पढ़कर आप प्रभावित हो जाते हैं और इससे आपको आपके कर्तव्य का भी बोध होता है, कुछ कमी रहती तो पता चलता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि आचार्य मम्मट का काव्य प्रयोजन व्यापक और व्यावहारिक है। तो आचार्य मम्मट का जो काव्य प्रयोजन है बहुत ही व्यापक भी है और साथ ही बहुत ही व्यावहारिक भी है। अब आचार्य हेमचंद्र का क्या कहना है? आचार्य हेमचंद्र द्वारा दिए गए काव्य हेतुओं अर्थात आनंद, यश प्राप्ति और कांता समेत उपदेश में आनंद प्रमुख है। आचार्य हेमचंद्र के अनुसार काव्य के तीन प्रमुख प्रयोजन है, आनंद की प्राप्ति, यश की प्राप्ति और कांता समेत उपदेश। कांता समेत उपदेश मतलब बहुत प्यार से उपदेश देना, क्योंकि इसका संबंध रचनाकार और हृदय, पाठक या श्रोता दोनों से है। तो इनके उपदेश में आना यह सभी आनंद, यश प्राप्ति और कांता समेत उपदेश में क्या प्रमुख है? आनंद प्रमुख है। आनंद भी क्यों प्रमुख है? क्योंकि इसका संबंध होता है रचनाकार से और सहृदय मतलब पाठक या श्रोता दोनों से है। जबकि यश का संबंध केवल कवि या सर्जक से तथा कांता समेत उपदेश का संबंध केवल सहृदय से होता है। तो इन्होंने आनंद को बहुत ज्यादा महत्व दिया है, क्योंकि आनंद का संबंध रचनाकार या सर्जक से भी होता है और श्रोता या पाठक से भी होता है। जबकि यश किसको मिलता है? यश मिलता है केवल कवि को, और कांता समेत उपदेश किसको दिया जाता है? सिर्फ श्रोता या पाठक को या सहृदय। यहाँ जो सहृदय शब्द है उसको ध्यान रखिएगा, इसका अर्थ होता है श्रोता या पाठक। यहाँ पर आठवां आचार्य विश्वनाथ साहित्य दर्पण की प्रमुख रचना है। आचार्य दर्पण, साहित्य दर्पण, साहित्य दर्पणकार आचार्य विश्वनाथ का सुप्र, साहित्य दर्पण आचार्य विश्वनाथ का सुप्रसिद्ध लक्षण ग्रंथ है। लक्षण ग्रंथ मतलब जिसमें काव्य के लक्षण उन्होंने बताए। उन्होंने अपने kavya prayojan में धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष को महत्व दिया है। चार जो पुरुषार्थ होते हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, इसको इन्होंने महत्व दिया है। इनकी प्राप्ति काव्य के माध्यम से आनंद पूर्वक हो जाती है। तो इनके हिसाब से जो पुरुषार्थ हैं, चारों पुरुषार्थ, इसकी प्राप्ति काव्य से हो जाती है और बहुत ही आनंद पूर्वक इसकी प्राप्ति होती है। वेद और शास्त्रों, वेद और शास्त्रों का प्रयोजन भी चतुर्वर्ग की प्राप्ति कराना है, परंतु इनका अध्ययन और अनुशीलन कष्ट साध्य होता है तथा यह सर्वजन सुलभ और बोधगम्य भी नहीं होते। तो वेद, वेद को पढ़कर या सुनकर, शास्त्रों को पढ़कर या सुनकर भी इन्हीं चारों पुरुषार्थों की प्राप्ति होती है, लेकिन इनका अध्ययन करना और इनको समझना बहुत ही कठिन होता है और ये सभी लोगों को बहुत ही आसानी से उपलब्ध नहीं होते और लोगों को जो वेद और शास्त्र है आसानी से समझ में भी नहीं आते। तो काव्य से यह हो जाता है।
बहुत आसानी से चारों पुरुषार्थ प्राप्त हो जाते हैं। पंडित राज जगन्नाथ का क्या कहना है? पंडित राज जगन्नाथ ने काव्य प्रयोजनों के अंतर्गत इनका क्या कहना है? कीर्ति, परम आह्लाद, परम आह्लाद मतलब परम सुख, परम आनंद, देवताओं की कृपा प्राप्ति आदि का उल्लेख किया है। इन्होंने परम आह्लाद को ब्रह्मानंद स्वरूप स्वीकार किया है। परम आह्लाद मतलब आह्लादित हो जाना, अत्यंत प्रसन्न हो जाना, भावनाओं में बह जाना गंभीरता से, को ब्रह्मानंद स्वरूप स्वीकार किया। <clears throat> ब्रह्मानंद मतलब वह आनंद जिसे शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता, शब्दों में अभिव्यक्त नहीं किया जा सकता, परमानंद ब्रह्मानंद। रसानुभूति का वह श्रेष्ठ काव्य प्रयोजन मानते हैं। रसानुभूति मतलब रस की अनुभूति या फिर काव्य को पढ़कर आनंद की जो अनुभूति होता है उसे वे श्रेष्ठ काव्य का प्रयोजन मानते हैं। संस्कृत काव्य शास्त्र में निरूपित काव्य प्रयोजनों के समग्र अवलोकन से ज्ञात होता है कि आनंद की प्राप्ति तथा विचारों का परिष्करण ही काव्य के प्रमुख प्रयोजन है। तो पर हमने संस्कृत आचार्यों के जितने भी काव्य प्रयोजन देखे उसका निष्कर्ष यह निकलता है कि काव्य का मुख्य प्रयोजन क्या है? आनंद की प्राप्ति है तथा लोगों के विचारों का परिष्करण है। परिष्करण मतलब विचारों में सुधार करना, अच्छे विचारों अच्छे विचारों के प्रति लोगों को प्रेरित करना, ये दो काव्य के प्रमुख प्रयोजन है। अब हम देखते हैं काव्य प्रयोजन के संबंध में पाश्चात्य चिंतकों को मत। पाश्चात्य जो विचारक हैं वेस्टर्न कंट्रीज के, उनके क्या विचार हैं? काव्य के उद्देश्य या प्रयोजनों के संबंध में पाश्चात्य कवियों और समीक्षकों ने गंभीर चिंतन किया है। पाश्चात्य विद्वानों द्वारा प्रतिपादित काव्य सिद्धांतों में काव्य प्रयोजनों की चर्चा मिलती है। तो पाश्चात्य विद्वानों ने जो काव्य सिद्धांत दिए हैं पाश्चात्य काव्य शास्त्र के अंतर्गत, तो उन्होंने किन प्रयोजनों की चर्चा की है? इनके द्वारा धर्म, नीति, सौंदर्य, कला, आनंद आदि के परिप्रेक्ष्य में काव्य प्रयोजनों पर विचार किया गया है। मतलब काव्य के द्वारा धर्म की रक्षा होती है, धर्म का प्रचार प्रसार होता है, नीति है ना, नीति लोगों में नीतिपूर्ण ढंग से सोचने समझने की क्षमता विकृत होती है, सौंदर्य बोध होता है और कला के संबंध में आनंद की प्राप्ति होती है। तो इसके परिप्रेक्ष्य में उन्होंने विचार किया है। प्लेटो का क्या मानना है? प्लेटो की धारणा कवि और काव्य के प्रति उदात्त नहीं है। प्लेटो की धारणा कवि और काव्य के प्रति अच्छी नहीं है। उनके विचारों में एकांगीपन अधिक लक्षित होता है, मतलब एक तरफा सोचते हैं वे, कवि और कविता को अच्छा नहीं समझते और एक ही पहलू, एक ही दृष्टिकोण से सोचते हैं। वे मानते हैं कि काव्य से मिथ्या कल्पना प्रसूत अभिव्यक्ति तथा भावों का उत्तेजन होता है, जिसे आदर्श राज्य की व्यवस्था बिगड़ सकती है। तो प्लेटो ने अपने रिपब्लिक में आदर्श राज्य की कल्पना की है और वो कहते हैं कि आदर्श राज्य में कवियों के लिए कोई स्थान नहीं होना चाहिए, क्योंकि कवि क्या कल्पना की दुनिया में खो रहते हैं, तो उनकी अभिव्यक्ति क्या होती है? झूठी होती है, काल्पनिक होती है, जो कि यथार्थ से उसका कोई संबंध नहीं होता और इससे राज्य की व्यवस्था बिगड़ सकती है, लोगों को भ्रष्ट बना सकती है।
काम वासना को उत्तेजित कर सकती है। प्लेटो उस काव्य को महत्व देते हैं जिसमें नैतिक उपदेश हो तथा जो राज्य तथा मानव जीवन के लिए उपयोगी हो। अर्थात प्लेटो लोक मंगल को काव्य का चरम लक्ष्य मानते हैं। प्लेटो का कहना है कि वह कविता अच्छी कविता मानी जाएगी जिससे लोगों का हित हो, जिसमें नैतिक उपदेश शामिल हो, जिसमें लोक मंगल है ना, लोगों के मंगल करने की धारणा विद्यमान हो, जिससे समाज का भला हो, समाज का उत्थान हो, वह कविता अच्छी है और वही कविता का चरम लक्ष्य होना चाहिए। अरस्तु का क्या मानना है? अरस्तु के काव्य प्रयोजन संबंधी विचार प्लेटो से भिन्न है। वे प्लेटो के विचारों से सहमत नहीं है। उन्होंने काव्य से मनोवेगों के उत्तेजन संबंधी प्लेटो के आरोप का अपने विरेचन सिद्धांत में समाधान भी प्रस्तुत किया है। प्लेटो का कहना है कि वे मन को भावना, प्लेटो का यह मानना है कि जो कविता है या काव्य है वह मन की भावनाओं को, काम वासनाओं को उत्तेजित कर देती है, है ना, लोगों को पथभ्रष्ट कर देती है। तो इसके विरोध में विरेचन सिद्धांत देते हुए इन्होंने अरस्तु ने विरेचन सिद्धांत प्रस्तुत किया। तो विरेचन सिद्धांत अरस्तु की दृष्टि में काव्य का उद्देश्य विरेचन के माध्यम से मनोवेगों या मनोविकारों का शमन एवं परिष्कार करना है। इस प्रकार अरस्तु मुख्य रूप से आनंद को काव्य का प्रयोजन मानते हैं। लेकिन अरस्तु का क्या मानता है, मानना है कि किसी कविता को पढ़कर लोगों के मन में जो गलत भावनाएं हैं, है ना, जो मनोवेग है, मनोविकार है, जो बीमारी है उनके मन में, है ना, मानसिक बीमारी है या फिर उनके मन में कोई दुख है, कोई पीड़ा है, कोई त्रासदी है, तो इसको दूर कर देती है कविता, इसका परिष्कार कर देती है और दुख दर्द का शमन कर देती है मनोवेगों का। इस प्रकार अरस्तु का क्या मानना है, काव्य का मुख्य प्रयोजन क्या है? आनंद है। लोंजाइनस, जिन्होंने उदात्त की अवधारणा दी, इनका क्या मानना है? उदात्त तत्व को महत्व प्रदान करने वाले लोंजाइनस की दृष्टि में भव्यता और उदात्तता की अभिव्यक्ति काव्य का प्रमुख प्रयोजन है। इसके अनुसार काव्य में क्या होनी चाहिए? भव्यता होनी चाहिए। भव्यता मतलब बहुत ही भव्य होना चाहिए। कविता को पढ़कर लोग एकदम मतलब आश्चर्यचकित रह जाए कि इतनी कितनी बेहतरीन कविता है। और उदात्तता मतलब सर्वश्रेष्ठ। तो काव्य में क्या होना चाहिए? काव्य का उद्देश्य भव्यता और उदात्तता की अभिव्यक्ति काव्य का मुख्य प्रयोजन है। मतलब काव्य में किसकी अभिव्यक्ति होनी चाहिए? भव्यता की और उदात्तता की। उदात्त होना चाहिए, काव्य सर्वश्रेष्ठ होना चाहिए। इन भावनाओं की अभिव्यक्ति होनी चाहिए, जो भावनाएं सर्वश्रेष्ठ है, जो भावनाएं उदात्त है। दांते, इनका क्या मानना है? इटली के प्रसिद्ध कवि एवं समीक्षक दांते काव्य का प्रयोजन स्पष्ट करते हुए स्वीकार करते हैं कि काव्य का उद्देश्य अंततः और पूर्णतः व्यक्तियों को दुख की अवस्था से हटाकर सुख की स्थिति की ओर ले जाना है। दांते का मानना है कि कविता का मुख्य प्रयोजन क्या है? कि लोगों को दुख की अवस्था से हटाकर सुख की स्थिति की ओर ले जाना, उनके दुख दर्द को दूर करना, उनके जीवन में सुख शांति लेकर आना।
सर फिलिप सिडनी का क्या मानना है? सर फिलिप सिडनी के अनुसार मानवीय सद्गुणों की प्रेरणा काव्य का प्रयोजन है। मतलब किसी कविता को पढ़कर या सुनकर लोगों में सद्गुणों का विकास होना चाहिए, मानवीय सद्गुणों का प्रचार प्रसार होना चाहिए, उसका विकास होना चाहिए और यही काव्य का प्रमुख प्रयोजन है। ड्राइडन का क्या मानना है? ड्राइडन आह्लादमय शिक्षा को काव्य का प्रयोजन मानते हैं। आह्लादमय शिक्षा मतलब बहुत ही आनंदपूर्वक लोगों को <clears throat> शिक्षित करना, कि लोगों को उपदेश भी दें और लोग उससे प्रसन्नतापूर्वक उस उपदेश को ग्रहण करें, खुशी खुशी शिक्षा को ग्रहण करें। आह्लाद पर उन्होंने विशेष बल दिया है। आह्लाद मतलब परम आनंद की प्राप्ति। उनके अनुसार स्वांता सुखाय और परजन हिताय काव्य के प्रयोजन है। मतलब उनके अनुसार जो कवि अथवा ले <clears throat> जो कवि है उसको कविता लिखकर उसको स्वयं खुशी महसूस होनी चाहिए स्वयं में, इसे कहते हैं स्वांता सुखाय, खुद की खुशी, स्वयं की खुशी और परजन हिताय, साथ ही दूसरे लोगों का भला भी होना चाहिए। तो यह काव्य के दो प्रयोजन है, कवि स्वयं खुश होना चाहिए और दूसरे लोगों का उससे भला भी होना चाहिए। S T Coleridge, Samuel Taylor Coleridge का क्या मानना है? स्वच्छंदतावादी समीक्षक एस टी कॉलरिज सौंदर्य के माध्यम से आनंद सिद्धि को काव्य का प्रयोजन मानते हैं। इनका क्या कहना है? सौंदर्य के माध्यम से काव्य में सौंदर्य की अभिव्यक्ति होनी चाहिए और उस सौंदर्य की अभिव्यक्ति के माध्यम से आनंद की प्राप्ति होनी चाहिए। मतलब काव्य में सौंदर्य को अभिव्यक्ति मिलनी चाहिए और उससे पढ़कर या सुनकर या लिखकर उससे क्या है, आनंद की प्राप्ति होनी चाहिए। मैथ्यू आर्नल्ड का क्या मानना है? मैथ्यू आर्नल्ड ने मनुष्य के आत्मिक विकास, मनुष्य की आत्मा का विकास होना चाहिए और सामाजिक मूल्यों को अधिक महत्व दिया है। इनके अनुसार जीवन की व्याख्या करना ही साहित्य का प्रयोजन है। मैथ्यू आर्नल्ड का यह मानना है कि कभी किसी कविता को पढ़कर या सुनकर लोगों का आत्मिक विकास होना चाहिए और उनमें सामाजिक मूल्य जागृत होने चाहिए, सदाचार, सामाजिक मूल्य उनके अंदर जागृत होने चाहिए। तो इनके अनुसार साहित्य क्या है? जीवन की व्याख्या है। मतलब साहित्य के द्वारा जीवन को व्याख्यायित करना ही साहित्य का मुख्य प्रयोजन है। जीवन की व्याख्या करना मतलब जीवन को परिलक्षित करना, मतलब हमारे आसपास जो जिंदगी हम देख रहे हैं, जीवन देख रहे हैं, वह साहित्य में परिलक्षित होना चाहिए। लियो टॉल्स्टॉय का क्या मानना है? लियो टॉल्स्टॉय सुप्रसिद्ध रूसी साहित्यकार और विचारक हैं। उन्होंने काव्य के प्रयोजन के रूप में नैतिकता, प्रेम भाव और लोकहित को मान्यता दी है। मतलब काव्य का प्रमुख उद्देश्य क्या है? लोगों में नैतिकता उत्पन्न करना, नैतिकता जागृत करना, लोगों में और समाज के लोगों के बीच में प्रेम प्रेम भाव जागृत करना और लोकहित मतलब लोगों का भला करना, ये काव्य के प्रयोजन है। अब kavya prayojan के संबंध में हिंदी साहित्यकारों के क्या मत हैं ये देखते हैं। अभी तक हमने देख चुका भारतीय जो आचार्य हुए हैं, संस्कृत के प्राचीन आचार्य, फिर हमने देखा पाश्चात्य चिंतकों का विचार। अब हम देख रहे हैं तीसरे भाग में kavya prayojan के संबंध में हिंदी साहित्यकारों का क्या मत है, जो हिंदी के साहित्यकार हैं। तुलसीदास जी से चालू करते हैं हम।
हिंदी के ये परीक्षा में प्राय पूछा जाता है, तुलसीदास के और जो अन्य विचारक हैं उनके क्या काव्य के प्रयोजन है। हिंदी के मध्यकालीन प्रसिद्ध कवि तुलसीदास ने स्वांता सुखाय, स्वांता सुखाय मतलब खुद की खुशी, खुद की प्रसन्नता, स्वयं का सुख, अर्थात आनंदोपलब्धि, अर्थात आनंद की उपलब्धि, कवि को जो आनंद की उपलब्धि होती है कविता को लेकर, तथा कीरति भनति भूति भली सोई, सुरसरी सम सब कहाँ हित होई, इसका तात्पर्य है अर्थात लोक मंगल को काव्य का प्रयोजन स्वीकार किया है। तो तुलसीदास जी के अनुसार काव्य के दो प्रमुख प्रयोजन है, स्वांता सुखाय मतलब कवि की खुद की खुशी, और लोक हिताय या बहुजन हिताय, लोक मंगल, लोगों का भला करना, कवि को स्वयं खुशी प्राप्त होना और लोक मंगल लोगों का भला करना, ये काव्य का प्रमुख प्रयोजन है। हिंदी के रीतिकालीन आचार्यों और अधिक आधुनिक आचार्य आलोचकों ने भी kavya prayojan के संबंध में चिंतन किया है। रीतिकालीन कवियों के kavya prayojan के निरूपण में संस्कृत आचार्यों के ग्रंथों का विशेष प्रभाव लक्षित होता है। अब हम देखते हैं कुछ रीतिकालीन आचार्य। तो रीतिकालीन आचार्यों में जो संस्कृत के जो प्राचीन आचार्य हुए हैं उनका प्रभाव दिखाई देता है। आचार्य सोमनाथ क्या कहते हैं? आचार्य सोमनाथ का लक्षण ग्रंथ रस पीयूष निधि है, जिसमें उन्होंने कीर्ति, धन, मनोरंजन, मंगल और सदुपदेश को काव्य का प्रयोजन स्वीकार किया है। तो आचार्य सोमनाथ के अनुसार काव्य के प्रमुख प्रयोजन कौन से हैं? कीर्ति मतलब यश की प्राप्ति, धन की प्राप्ति, मनोरंजन करना लोगों का, मंगल लोगों का हित करना और सदुपदेश लोगों को अच्छा उपदेश देना, काव्य का प्रयोजन स्वीकार किया। और ये लिखते हैं, कीरति विति विनोद अरु अति मंगल को रेती, करो भलो उपदेश नित बहु कवित चित चेती। कीर्ति मतलब प्रशं, यश, प्रसिद्धि, धन, मंगल और उपदेश के साथ मनोरंजन को सम्मिलित करना सोमनाथ की मौलिकता है। तो कीर्ति, यश और धन और मंगल उपदेश के साथ मनोरंजन को भी शामिल किया है, तो यह उनकी उपलब्धि है। अतः सोमनाथ का काव्य प्रयोजन संस्कृत के आचार्यों से प्रभावित होते हुए भी मौलिकतापूर्ण है। तो इनमें क्या है, भले उनसे प्रभावित हैं लेकिन फिर भी मौलिक हैं। और अगर अभी तक आप यहाँ इसको देखते हुए आ चुके हैं, मतलब आपको मेरा व्याख्यान अच्छा लग रहा है, तो यदि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरा प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। और एक बात हमेशा ध्यान में रखें कि मैं पूरे डिटेल में बताता हूँ और मैं किसी भी अवधारणा को, किसी भी कॉन्सेप्ट को इतना विस्तार से बताता हूँ कि किसी भी परीक्षा में शायद इससे बाहर का प्रश्न आएगा। तो मेरे लेक्चर को आप शुरू से आखिरी तक अटेंड करें। और बीच बीच में मैं यह भी बताते रहता हूँ कि परीक्षा के दृष्टिकोण से कौन से, मतलब जो यहाँ पर जो मैंने यहाँ पर जिन बातों का उल्लेख किया है, कौन कौन सी बातें परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। और कमेंट बॉक्स में टिप्पणी लिखकर जरूर बताएं कि मेरा यह आज का प्रयास आपको कैसा लगा। अब भिखारी दास के बारे में देखते हैं, भिखारी दास का क्या कहना है।
आचार्य भिखारी दास का प्रसिद्ध लक्षण ग्रंथ काव्य निर्णय है। इस ग्रंथ में उन्होंने तपस सिद्धि, संपत्ति प्राप्ति, यश प्राप्ति, आनंद की उपलब्धि, सहज रूप में शिक्षा की प्राप्ति को काव्य का प्रयोजन स्वीकार किया है। उनके प्रयोजन निरूपण पर आचार्य मम्मट का प्रभाव है। तो आचार्य मम्मट की तरह इनका भी क्या मानना है? तपस सिद्धि, तप की सिद्धि मतलब जो तपस्या करते हैं साधु संत लोग, संपत्ति प्राप्ति, संपत्ति की प्राप्ति होना, यश की प्राप्ति, प्रसिद्धि की प्राप्ति, आनंद की उपलब्धि, आनंद की प्राप्ति और सहज रूप में शिक्षा प्राप्त करना, इसका इन्होंने काव्य का प्रयोजन स्वीकार किया है। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का क्या कहना है? आधुनिक काल में आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने साहित्य के विभिन्न पक्षों पर चिंतन किया है। वे लोकहित, आनंद तथा नीति एवं सात्विक भावों के उन्नयन को काव्य का प्रयोजन मानते हैं। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के अनुसार काव्य के द्वारा लोकहित होना चाहिए, आनंद उत्पन्न होना चाहिए लोगों के मन में, नीति का ज्ञान मिलना चाहिए उनको और सात्विक भावों, अच्छे भाव उनके मन में जन्म लेना चाहिए और उनका उन्नयन और उत्कर्ष होना चाहिए। यही आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के अनुसार काव्य का प्रयोजन है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का क्या मानना है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार आनंद एवं मंगल की सिद्धि काव्य का मूल एवं व्यापक प्रयोजन है। आनंद प्राप्ति होनी चाहिए, काव्य काव्य को पढ़कर आनंद की प्राप्ति होनी चाहिए, आनंद की उपलब्धि होनी चाहिए और मंगल की सिद्धि, लोगों का कल्याण होना चाहिए, लोक मंगल होना चाहिए। यह इसके व्यापक एवं मूल प्रयोजन है, जिसके दो रूप हैं, साधनावस्था और सिद्धावस्था। वे सौंदर्य के माध्यम से आनंद और लोक मंगल के विधान के को प्रयोजन निरूपित करते हैं। उनका मतलब काव्य में सौंदर्य का चित्रण होना चाहिए, अच्छी बातों का चित्रण होना चाहिए, अच्छी बातों की अभिव्यक्ति मिलनी चाहिए, जिससे लोगों को न केवल आनंद प्राप्त हो बल्कि लोगों का कल्याण भी होना चाहिए, लोक मंगल भी होना चाहिए। तो शुक्ल जी ने काव्य प्रयोजनों का निरूपण प्रयास सामाजिक दृष्टि से किया है। तो सामाजिक दृष्टिकोण से उन्होंने इसे देखने का प्रयास किया है। तो ये बहुत ही प्रसिद्ध इनका जो वाक्य है यह है, इनका कथन बहुत प्रसिद्ध है जो प्राय परीक्षा में पूछा जाता है। चिंतामणि भाग्य के निबंध में कविता क्या है में काव्य के प्रयोजन का व्यक्त करते हुए उन्होंने लिखा है कि कविता ही मनुष्य के हृदय को स्वार्थ संबंधों के संकुचित मंडल से ऊपर उठाकर लोक भावभूमि पर ले जाती है। मतलब कविता वह चीज है जिसको सुनकर या पढ़कर जो श्रोता के मन में जो स्वार्थ की जो भावना होती है वह दूर हो जाती है और वह बहुजन हिताय लोकहित के बारे में सोचने लगता है, अन्य लोगों के हित के बारे में सोचने लगता है, अपने स्वार्थ को भूलकर छोड़कर। कविता ही मनुष्य को प्रकृति दशा में लाती है और जगत के बीच उसका अधिकाधिक प्रसार करती हुई मनुष्यता की उच्च भूमि पर ले जाती है। कविता ही मनुष्य को उसको प्राकृतिक अवस्था में, उसकी नैसर्गिक अवस्था में लेकर जाती है, जिसमें वह सहज और सरल, बहुत ही वह अपने आप को सहज और सरल महसूस करता है और वह एक सर्वश्रेष्ठ मनुष्य बन पाता है, मनुष्यता की उच्चता, सर्वश्रेष्ठ उच्च भूमि की ओर अग्रसर होता है। मतलब उसका व्यक्तित्व जो है धीरे धीरे उदात्त होने लगता है कविता के माध्यम से।
कविता के माध्यम से यह होता है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का क्या कहना है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार मनुष्य ही साहित्य का लक्ष्य है। द्विवेदी जी की काव्य प्रयोजन संबंधी धारणा मुख्यतः मानवतावादी है। मानवतावादी मतलब क्या है? मनुष्य ही साहित्य का मुख्य लक्ष्य मतलब क्या है? जो कविता का लक्ष्य है, जो काव्य का जो लक्ष्य है वह क्या है? मनुष्य का उत्थान करना, हर व्यक्ति का उत्थान करना, लोगों का भला करना। मानवतावादी, हर मानव का भला हो। काव्य या कविता ऐसी होनी चाहिए जिसमें प्रत्येक मानव का भला हो, प्रत्येक मानव का उत्थान हो, उत्कर्ष हो। तो यह मानवतावादी है, लोगों के कल्याण की भावना, यह मुख्य उद्देश्य है। उन्होंने एक निबंध भी लिखा है जिसका शीर्षक है मनुष्य ही साहित्य का लक्ष्य है। मतलब साहित्य के द्वारा लोगों का या मनुष्य का भला होना चाहिए, कल्याण होना चाहिए। इस निबंध में वे लिखते हैं, मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ। तो वे कहते हैं कि मैं उसी साहित्य को सर्वश्रेष्ठ साहित्य मानता हूँ जिसमें लोक मंगल की भावना, लोगों के कल्याण की भावना, मानव के कल्याण की भावना विद्यमान होती है और इस दृष्टिकोण को कहा जाता है मानवतावादी दृष्टिकोण। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी वस्तुतः काव्य या कला का प्रयोजन जीवन के लिए मानते हैं। उनका कहना है कि काव्य रचना अथवा कलो, कला का जो मुख्य उद्देश्य है वह जीवन है। उनका दृष्टिकोण मानवतावादी है। इस संदर्भ में उनका कथन द्रष्टव्य है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण कथन कथन है और परीक्षा में भी यह प्राय आता है। साहित्य के उत्कर्ष या अपकर्ष, उत्कर्ष मतलब बहुत ऊपर उठना, अपकर्ष मतलब नीचे गिरना, के निकष की एकमात्र कसौटी यही हो सकती है कि वह मनुष्य का हित साधन करता है या नहीं। मतलब किसी साहित्य को हम सर्वश्रेष्ठ साहित्य कहेंगे अथवा बेकार कहेंगे, यह किन बातों पर निर्भर करती है? यह इस बात पर निर्भर करता है कि वह साहित्य, उस साहित्य के द्वारा या उस काव्य के द्वारा लोगों का हित होता है कि नहीं। जिस बात के कहने से मनुष्य पशु सामान्य धरातल के ऊपर नहीं उठता, पशु सामान्य धरातल के ऊपर नहीं उठता, वह त्याज्य है। मतलब जिस काव्य के द्वारा, जिस साहित्य के द्वारा लोगों का कल्याण नहीं होता, लोगों का भला नहीं होता और उसकी पशु वृत्ति दूर नहीं होती, जिसमें जिसमें काम, क्रोध, लोभ, मोह इत्यादि ऐसी भावनाएं हैं, पशुओं जैसी प्रवृत्ति है, यदि वह उससे ऊपर नहीं उठ पाया किसी काव्य को सुनकर या पढ़कर अथवा साहित्य को पढ़कर या सुनकर, तब वह साहित्य क्या है? त्याज्य है, व्यर्थ है, उसे त्याग देना चाहिए। आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी क्या कहते हैं? आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी के, आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी के काव्य प्रयोजन संबंधी चिंतन में भारतीय एवं पाश्चात्य विचारों का समन्वय है, दोनों पाया जाता है इनके विचार में। उनके अनुसार साहित्य का उद्देश्य है जीवन किस, किसी मार, जीवन के किसी मार्मिक स्वरूप या स्थिति का ज्ञान कराना। मतलब साहित्य का मुख्य प्रयोजन क्या है? साहित्य में किसको अभिव्यक्ति मिलनी चाहिए? जीवन के जो मार्मिक स्वरूप है, जो हमारे गहरे गहन भावनाएं हैं, गहन चिंतन है और स्थिति का ज्ञान कराना। मतलब जो हमारे जीवन में बहुत ही मार्मिक परिस्थितियां जो निर्मित हो जाती हैं, बहुत ही गहन परिस्थितियां जो निर्मित हो जाती है, चाहे हम बहुत खुशी हो, चाहे खुश हो, चाहे बहुत दुखी हो, अथवा ऐसी परिस्थितियों में हम पड़ जाते हैं चुनौतीपूर्ण, उसका क्या है?
अभिव्यक्ति होनी चाहिए साहित्य में। उनकी मान्यता है कि हास्य या मनोरंजन के लिए रचित साहित्य में युग का प्रतिनिधित्व नहीं होता। उनका कहना है कि जो साहित्य केवल लोगों का मनोरंजन करने के लिए, लोगों में हास्य उत्पन्न करने के लिए रचा जाता है, वह युग का प्रतिनिधित्व नहीं करता, वे सिर्फ मस्खरे होते हैं। उनकी दृष्टि में साहित्य राष्ट्रीय जीवन के लिए उपयोगी है। उनके अनुसार साहित्य कैसा होना चाहिए? जो राष्ट्र के लिए उपयोगी हो, राष्ट्रीय जीवन के लिए महत्वपूर्ण हो। निष्कर्षतः वाजपेयी जी की दृष्टि में आत्मानुभूति काव्य का प्रमुख प्रयोजन है। <coughs> तो वाजपेयी जी के अनुसार क्या है? <coughs> आचार्य नंदूलाल वाजपेयी के अनुसार आत्मानुभूति, आत्म की अनुभूति, स्वयं की अनुभूति क्या है? काव्य का प्रमुख प्रयोजन है। <coughs> आत्मानुभूति का आत्मानुभूति का तात्पर्य कवि के द्वारा अपने स्वयं के फीलिंग्स और इमोशंस, अपनी भावनाओं की अनुभूति। डॉक्टर नगेंद्र का क्या मानना है? डॉक्टर नगेंद्र के kavya prayojan संबंधी विचार मनोवैज्ञानिक तथ्यों से युक्त हैं। वे आत्माभिव्यक्ति को साहित्य का मूल तत्व मानते हैं। इनका भी लगभग ऐसे ही कहना है, आत्माभिव्यक्ति मतलब स्वयं की भावनाओं की अभिव्यक्ति, अपने विचारों की अभिव्यक्ति। आत्माभिव्यक्ति से कवि या लेखक को सृजन सुख की प्राप्ति होती है। मतलब किसी लेखक या कवि के मन में कुछ विचार आते हैं और वह उनको अभिव्यक्त कर देता है, तो क्या होता है, उसको उसको सृजन का सुख प्राप्त होता है, निर्माण का सुख प्राप्त होता है। डॉक्टर नगेंद्र का कथन द्रष्टव्य है, आप इसे दोष मानिए या गुण, मेरी अंतर्मुखी प्रकृति आनंद से बढ़कर आत्म कल्याण अथवा लोक कल्याण की कल्पना करने में असमर्थ रही है। इनका कहना है कि कविता का मुख्य उद्देश्य क्या होना चाहिए? आनंद प्रदान करना होना चाहिए, और इसकी तुलना में कविता के द्वारा लोगों का कल्याण होता है कि नहीं, लोगों का आत्मा का आत्मा का कल्याण होता है कि नहीं, यह गौण है, यह प्रमुख नहीं है। प्रमुख क्या है? आनंद की प्राप्ति है। वस्तुतः डॉक्टर नगेंद्र व्यक्तित्व के संस्कार को काव्य का उद्देश्य मानते हैं। तो डॉक्टर नागेंद्र का यह कहना है किसी काव्य को पढ़कर या कविता को पढ़कर लोगों में अच्छे संस्कार जागृत होने चाहिए। डॉक्टर भगीरथ मिश्र का क्या मानना है? डॉक्टर भगीरथ मिश्र के kavya prayojan संबंधी विचारों में भारतीय एवं पाश्चात्य काव्य शास्त्रीय चिंतन का समन्वय है। उन्होंने काव्य प्रयोजनों को सात रूपों में विवेचित किया है। तो डॉक्टर भगीरथ मिश्र जो हिंदी के जाने माने विद्वान हैं, इनके काव्य चिंतन में भारतीय एवं पाश्चात्य दोनों विचारकों के द्वारा जो उनके जो चिंतन है उसका यहाँ पर स्वरूप दिखाई देता है। तो इनका क्या कहना है? कला कला के लिए, मतलब कविता या साहित्य की रचना सिर्फ कला के लिए होनी चाहिए, मतलब किसी चीज का निर्माण सिर्फ कला के लिए होना चाहिए, कोई सामाजिक सरोकार नहीं होना चाहिए। ये एक एक भाग यह है। दूसरा भाग क्या है? कला जीवन के लिए। तो कला कला के लिए भी हो, कला जीवन के लिए भी हो। दूसरी दूसरी बात ये क्या कहते हैं, कला लोगों के लिए होनी चाहिए, कोई साहित्य काव्य की रचना लोगों के लिए होनी चाहिए। पहले में कला कला के लिए मतलब क्या है? कलाकार की संतुष्टि के लिए कला होनी चाहिए। पहले भाग का मानना है कलाकार की संतुष्टि मिलनी चाहिए, फिर उस कला से प्रभावित होने जो लोग हैं उनको भी संतुष्टि मिलनी चाहिए जीवन में, जीवन से पलायन के अर्थ में।
कला किसी आप, जैसे आप फिल्म देखने आते हैं, थोड़ी देर के लिए आप वास्तविक दुनिया से दूर हो जाते हैं, वास्तविक जीवन से दूर हो जाते हैं। वैसे ही कोई कविता पाठ सुन रहे हैं आप, हास्य रस की कविता सुन रहे हैं, तो जीवन से पलायन कर जाते हैं, बहुत ही खुश हो जाते हैं, भले आपकी जिंदगी में कितनी भी समस्या हो। मनोरंजन तो आनंद के लिए कला का उद्देश्य होना चाहिए, मनोरंजन और आनंद भी होना चाहिए। इसके बाद सेवा के अर्थ में लोगों को एंटरटेन करते हैं तो एक सेवा ही है, लोगों को खुशी प्रदान करते हैं आप। आत्म साक्षात्कार के अर्थ में मतलब जो एक, जब कोई कवि या लेखक कुछ लिखता है तो वह स्वयं से साक्षात्कार करता है, अपने विचारों को अभिव्यक्ति प्रदान करता है। एक सृजनात्मक आवश्यकता की पूर्ति, और सृजनात्मक आवश्यकता एक समय समाज के लिए जरूरी है कि हमारे पास कुछ सर्जक हों, कुछ कवि हों, कुछ लेखक हों, इनकी जरूरत हमेशा बनी रहती है समाज में, तो इसकी भी पूर्ति होती है। लेकिन डॉक्टर मिश्र की मूल मान्यता है कि काव्य एक सृजनात्मक आवश्यकता है। मतलब सृजनात्मक आवश्यकता क्यों है? काव्य हमारे समाज के लिए बहुत ही जरूरी है। यदि हमारे समाज में काव्य या कविता को हटा दिया जाए तो हमारा जीवन बहुत ही नीरस हो जाएगा, क्योंकि काव्य को पढ़कर या सुनकर ही हमें रस की प्राप्ति होती है, जिसे ब्रह्मानंद सहोदर कहा जाता है। अब kavya prayojan के संबंध में मनोवैज्ञानिकों के मत, मनोवैज्ञानिक अथवा मनोविश्लेषणवादी, आपने नाम सुना होगा फ्रायड, फ्रायड, एडलर और जुंग, पाश्चात्य मनोवैज्ञानिक हैं। इनका क्या मानना है? फ्रायड, एडलर, युंग इत्यादि मनःशास्त्रियों ने भी साहित्य के प्रयोजन पर विचार किया है, जिन्हें इस प्रकार देखा जा सकता है। इनके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है मनोविश्लेषणवाद, तो जाकर आप इनकी विचारधारा का अध्ययन कर सकते हैं। मनोविश्लेषणवाद उसमें मैंने बहुत ही विस्तार से बताया हुआ है, बहुत ही उसको बहुत ज्यादा लोग पसंद भी कर रहे हैं और देख भी रहे हैं। फ्रायड, फ्रायड का क्या मानना है? फ्रायड एक बहुत मनोविश्लेषण शास्त्री हैं पश्चिम के। फ्रायड, मानव की सभी क्रियाओं के मूल में काम वासना रहती है। काम वासना नहीं लिख दिया, काम वासना है, काम वासना। मानव की सभी क्रियाओं के मूल में क्या रहती है? काम वासना रहती है। तो ये का है काम वासना, ये मैं ढंग से लिख नहीं पा रहा हूं, इसमें यह क्या है काम वासना है एक्चुअल में, तो इसको आप सुधार लीजिएगा, काम वासना। तो मानव की सभी क्रियाओं के मूल में क्या रहती है? काम वासना रहती है। साहित्य कला सृजन की मूल प्रेरणा सर्जक की दमित काम वासना है। यहाँ पे मैंने काम वासना लिखने में गलती कर दी है। तो कोई भी साहित्य है उसके सृजन में क्या है इनका मानना है? काम वासना आती है। कोई कलाकार, जैसे कोई मूर्तिकार मूर्ति बना रहा है, कोई चित्रकार चित्र बना रहा है, कोई कवि कविता लिख रहा है, तो इन सभी के मूल में क्या है? काम वासना है। तो काम वासना के बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रदान करते हैं। तो साहित्य अथवा कला सृजन की मूल प्रेरणा सर्जक की दमित काम वासना है। मतलब जो कवि हैं, लेखक हैं या कलाकार है, उसके मन में जो दमित काम वासना है वह काम वासना है जिसकी पूर्ति नहीं हो पाई, उनकी इच्छा की पूर्ति नहीं हो पाई, तो वही कला के रूप में प्रकट होती है, कविता के रूप में प्रकट होती है। एडलर का क्या मानना है? इनके अनुसार हीनता की क्षतिपूर्ति साहित्य सृजन की मूल प्रेरणा है। हीनता की क्षतिपूर्ति मतलब प्रत्येक व्यक्ति में कुछ न कुछ कमी होता है। आपने समाज में देखा होगा कुछ दृष्टिबाधित लोग, बहुत ही अच्छा गाना गाते हैं जिसको हम लोग सूरदास कहते हैं। तो ठीक है, उनकी आंखें दिखाई नहीं देती, लेकिन जब वो गाते हैं पूरा तन्मय होकर, तब हमको बहुत ही अच्छा लगता है। तो मतलब साहित्य क्या है, सृजन की मूल प्रेरणा है। जैसे सूरदास बहुत बड़े कवि हुए हैं, उनको दिखाई नहीं देता था, लेकिन इसके बावजूद भी कितने बड़े कवि हुए हैं भक्ति काल के। तो हीनता की क्षतिपूर्ति, इस कमी की पूर्ति उन्होंने अपने साहित्य के द्वारा किया है। जीवन में किसी न किसी अभाव के कारण मानव मन में हीनता की ग्रंथि इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स पड़ जाती है, अतः वह अपनी अपूर्णता को पूर्णता में बदलने के लिए साहित्य अथवा कला सृजन में प्रवृत्त होता है। मतलब प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में कुछ ना कुछ कमी है, कुछ अपूर्णता है, और उस कमी को पूरा करने के लिए, उस अपूर्णता को दूर करने के लिए अथवा उस कमी को पूरा करने के लिए, उस अपूर्णता को पूर्ण करने के लिए वह किसी न किसी कला सृजन में प्रवृत्त हो जाता है, तो वह एक कलाकार बन जाता है। यह कहना है इनका। हीनता की ग्रंथि इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स को दूर करने के लिए वह कलाकार बन जाता है या कवि बन जाता है। युंग का क्या कहना है, युंग ने काम वासना के साथ साथ प्रभुत्व कामना को काव्य की प्रेरक शक्ति बताते हुए कहा कि आत्मरति और प्रभुत्व कामना दो ऐसी सशक्त प्रवृत्तियां हैं जो मानव के सभी क्रियाकलापों की प्रेरक शक्तियां थी। युंग के अनुसार क्या है, काम वासना के साथ साथ प्रभुत्व कामना मतलब किसी चीज को हासिल करना, प्रभुता हासिल करना, सत्ता हासिल करना, किसी चीज को हासिल करना। तो काम वासना तो है ही, किसी चीज को हासिल करने की इच्छा भी प्रेरक शक्ति है। और आत्मरति मतलब स्वयं की खुशी, स्वयं को संतुष्ट करना, और प्रभुत्व कामना मतलब किसी न किसी प्रकार से स्वयं को खुश करना, और दूसरा प्रभुत्व कामना मतलब लोगों के बीच में बहुत ही मतलब एक प्रभुत्व सशक्त बनकर उभरना समाज में। तो ये दो सशक्त प्रवृत्तियां हैं जो मानव के सभी क्रियाकलापों की प्रेरक शक्ति है। इनका कहना है कि एक समाज में मनुष्य जो भी कार्य करता है वह मुख्यतः दो उद्देश्यों से करता है। एक तो आत्मरति के लिए स्वयं प्रशंसा, स्वयं को और लोगों के बीच में बहुत अच्छा दिखाने के लिए, स्वयं की खुशी के लिए कि मैं बहुत बेहतर हूं, मैं बहुत खुश हूं। और दूसरा लोगों के ऊपर लोगों को डोमिनेट करने के लिए, उनके ऊपर प्रभुत्व हासिल करने के लिए, लोगों के ऊपर हावी होकर रहने के लिए। तो यही दो प्रेरक शक्तियां हैं। अब हम निष्कर्ष रूप में कह सकते हैं, निष्कर्ष का लिखना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि ऊपर आपने जो भी बताया उसको यहाँ पर संक्षेप में बताना होता है। तो काव्य या साहित्य के संदर्भ में प्रयोजन का उल्लेखनीय महत्व आदि आचार्य भरत से लेकर पंडित राज जगन्नाथ तथा बाद के आचार्य द्वारा निरूपित किया गया है। इन सभी ने बताया है काव्य के प्रयोजन के बारे में, काव्य के उद्देश्य के बारे में। भरत, भामह आदि आरंभिक आचार्यों के प्रयोजन निरूपण में चारों पुरुषार्थों धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष का महत्व स्वीकार किया गया है। तो जो प्रारंभिक आचार्य हुए हैं हमारे भरत, भामह इत्यादि, उनका कहना है कि काव्य का प्रमुख प्रयोजन क्या है, चारों पुरुषार्थों की प्राप्ति है, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। किंतु परवर्ती आचार्य ने, इनके बाद में जो आचार्य आए, उनका कहना क्या है, यश की प्राप्ति, कीर्ति या फिर प्रसिद्धि की प्राप्ति, धन की प्राप्ति, आनंद की प्राप्ति। तो बाद के आचार्यों ने इसको महत्व दिया है। और आचार्य कुंतक ने लोकोत्तर चमत्कार आनंद की अनुभूति को काव्य का प्रयोजन सिद्ध किया है। आचार्य कुंतक का कहना क्या है? लोकोत्तर चमत्कार और आनंद। लोकोत्तर मतलब ऐसा चमत्कार या ऐसा आनंद जो हमारे दैनिक जीवन में मुश्किल है, असंभव है, लेकिन किसी कविता को पढ़कर या सुनकर हमारे मन में ऐसा अलौकिक चमत्कार पूर्ण भावना उत्पन्न होती है कि हम आश्चर्यचकित रह जाते हैं, बहुत खुश हो जाते हैं। यह काव्य का प्रयोजन सिद्ध किया इन्होंने। आचार्य मम्मट ने काव्य के छह प्रयोजन माने हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। आचार्य मम्मट यश, यश की प्राप्ति, प्रसिद्धि की प्राप्ति, अर्थ लाभ, पैसे की प्राप्ति, व्यवहार ज्ञान, समाज में कैसे व्यवहार करना है, कैसे उठना बैठना है, अशिव मतलब अमंगल का नाश, और शीघ्र और उत्कृष्ट आनंद की प्राप्ति तथा कांता समेत उपदेश। कांता समेत मतलब बहुत ही प्यार से लोगों को समझाना, मधुर ढंग से लोगों को समझाना, रसपूर्ण ढंग से लोगों को समझाना, उपदेश देना। मम्मट के प्रयोजनों के अंतर्गत लौकिक अलौकिक, वैयक्तिक, सामाजिक, आंतरिक और बाह्य सभी का सामंजस्य है। मम्मट का जो काव्य प्रयोजन है बहुत ही व्यवहारिक है और बहुत ही सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि इसमें लौकिक विषयों, लौकिक मतलब संसार से संबंधित, अलौकिक मतलब इस संसार से अलग, जो अलौकिक है जो दिखाई नहीं देता, वैयक्तिक और सामाजिक, व्यक्ति को क्या लाभ होगा कविता से और पूरे समाज को क्या लाभ होगा, आंतरिक और बाह्य मतलब हमारी जो आंतरिक भावनाएं हैं और वे भावनाएं हैं जिनको हम बाहर में अभिव्यक्ति प्रदान करते हैं, इन सभी का सामंजस्य है। हिंदी के रीतिकालीन कवियों द्वारा बताया गया काव्य प्रयोजन संस्कृत के आचार्यों द्वारा निरूपित काव्य प्रयोजनों पर आधारित है। तो बाद में हिंदी के जो रीतिकालीन कवि हुए हैं उन्होंने जो अपने काव्य प्रयोजन बताए हैं वे वास्तव में प्राचीन आचार्यों के काव्य लक्षण से प्रेरित हैं। तो आचार्य सोमनाथ, भिखारीदास, कुलपति आदि ने काव्य प्रयोजन पर विचार किया है। और आधुनिक काल में जो हिंदी के साहित्यकार हुए हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, नंद दुलारे वाजपेयी, भगीरथ मिश्र, डॉक्टर भगीरथ मिश्र आदि ने काव्य प्रयोजनों पर चिंतन किया है। पाश्चात्य विचारकों ने भी अपने प्रतिपादित सिद्धांतों के अंतर्गत काव्य प्रयोजनों पर विचार किया है, प्लेटो, अरस्तु वगैरह ने। इसी प्रकार पाश्चात्य मनोविश्लेषण शास्त्रियों जैसे फ्रायड, एडलर, युंग ने भी काव्य प्रयोजन के संबंध में अपने अपने विचार व्यक्त किए हैं। तो इस प्रकार हमने विस्तार से देखा कि विभिन्न विद्वानों ने काव्य प्रयोजनों को किस प्रकार से मतलब परिभाषित करने का, उनके लक्षण बताने का प्रयास किया है हमको। तो मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि आप भली भांति समझ गए होंगे। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। और इस वीडियो का जो पीडीएफ, इस लेक्चर का जो पीडीएफ है नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं कि मेरा आज का यह प्रयास आपको कैसा लगा। धन्यवाद।